जमशेदपूर के साक्ची थाना अंतरगत राजिंद्र नगर में चोरों ने बड़ी घटना को अंजाम दिया है जहां चोरे ने कारोबारी अजय मोदी के घर में करीब दो कडोर 10 लाक रुपए की चोरी की घटना को अंजाम दिया है बताय जा रहा की अजय मोदी बीते 29 सितंबर को बेटे के साथ सिंगापूर गय थे लोटने पर देखा की घर का सारा समान बिखड़ा पड़ा है इसमें देड़ कडोर की जुलरी और 50 से 60 लाक नगत गायब मिले सुचना मिलते ही साक्ची थाना पुलिस मौके पर पहुची और मामले की तफ्तीश में जुट गई है घटना के बाद परिवार में मातम छा गया है इस समन में जानकारी देते वक्त अजय मोदी ने बताया की लोटने पर देखा की घर का सारा समान बिखरा पड़ा है तलाश सबस्क्राइब ने और 30 के लिए रवाना हुए ऐ हम लोगं व्हy से सिंग्वापूर गये में दिने के लिए बच्चे का कूशी के लिए और इतने साल ही हो गये तो इसलिए मं कई गये नहीं तो गया कि भीdzieफन कर्ण ने के बदहन 국iras दर्शन करने के बाद हम लोग आग यहां सुबह 11 बजे पहुंचे हैं और दर्वाजा खोले हैं मेंगेट का और रूम खुला हुआ था पत्तिया एक दो रूम में जली हुई थी हम लोग जब अंदर घुसे मेरा बेटा पहले घुसा था हम नीचे से समान लेके आ रहे थे तो मेरा बेटा इंग्दम थक हो गया पापा पहले इदा रही है क्या होगिया तरह कमर में चटका लग दिया है हम लोग अंदर घुसे हैं जब तक देखें सारा चीज भिख रहा हुआ है एक भी जोएली नहीं है ना क्याश है कितने का सब्सक्राइब करीब पचा से साथ लाग रुपया अपना क्याश था है जानकारी मिली है कि एक जहर में चोरी हुआ है इसके जानकारी हुई है अब जात शुरू किया है आगे करवाई की जा रही है अब इसके पूरी जानकारी नहीं मिल पाई है जैसे जानकारी होती है फिर आगे करवाई की जाई है घर में तो बता रहे है कि कोई नहीं है उसमें जात चल रही है जमशेटपूर से न्यूज विंग के लिए गंगाधर पाइंडी की रिपॉर्ट 5 6 6 9 8 2 8 3 0 1 5 8 2 1 0 2 7 6 2 7 2 1 1st floor आव प्लातनुं बजाच्च नियर हली फातवर का के रूर राजी पुआब। पुआब। पुआब।